Hello everyone, मैं हूँ जैश राजगोर और स्वागत है आप सभी का इस नए इंप्रस्टिंग यूट्यूब वीडियो में हम पढ़ रहे हैं क्लास 12 का SP यानि सेक्रेटरल प्राक्टिस और यहां दोस्तों हम पहुंच चुके हैं चाप्टर नमबर 11, Financial Market पर और आज के इस वीडियो में हम डिसकर्स करेंगे Capital Market and its Features यहां दोस्तों पिछले वीडियो के अंदर बात हमने की थी Money Market की और उसके Features देखे थे हमने जाना था कि यार Short Term Funds है ना तो अपने वो Money Market ही जमता है क्योंकि एक दिन या एक साल तक का इसका Duration है लेकिन बात अगर लंबे समय की है तो याद आती है Capital Market की और यह अपना ही चे बास जो आप Stocks पे तुम कर रहे हैं आज कल जो आपन कर रहे हैं बहुत Zero धा के उपर Grow के उपर पैसना Grow कर रहे है न वही है Capital Market और Capital Market के और उसके Features को आज के इस वीडियो में जानेंगे लेकिन दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए है तो उससे जरूर सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन दबाईए क्योंकि यहाँ आपको लगातार ऐसे informative वीडियो मिलते रहेंगे साथ ही साथ दोस्तों अगर आप नए है तो जरूर चैनल की playlist section में जाएए वहाँ आपको चार्टर वाइस प्लेलिस मिल जाएगी economics, OCM, IT और SP की भी आप वहाँ से अपनी चार्टर व तो दोस्तों शुरुआत से शुरू करूं तो financial market के introduction की बात करते हैं, financial market क्या है दोस्तों ये एक ऐसा market है जहाँ पर investor अपना surplus पैसा ले करके आते हैं, उसको एकदम must saving को capital में बदलना चाहते हैं और दूसरी तरफ से आते हैं, borrower ये होत सकते हैं, corporates, governments या हम कह सकते हैं private individuals ये पैसा लेना चाहते हैं, उधार लेना चाहते हैं, अपना capital raise करना चाहते हैं, चाहते हैं business में growth और इसी लिए ये पैसा ले कर जाते हैं और फिर ब्याज देते रहते हैं, interest, dividend वगेरा देते हैं दोस्तों, इस market को financial market कहते हैं, जहां पर financial instruments में dealing होती है, directly कोई cash का लेन दे नहीं कह सकते हैं, लेकिन यहां पर financial instruments होते हैं, commercial papers कह लिजिए, shares हो लिजिए, mutual funds वगेरा, इनकी dealings जहां होती है, उसी को financial market कहते हैं, और पिछली वीडियो में हमने देखा, दोस्तों, financial market का classification, जिस capital market को आज हम पढ़ने वाले हैं, तो क्या है capital market, दोस्तों याद रखिए, borrowing and lending for long term, borrowing and lending for long term, borrowing and lending for long term, borrowing and lending for long term capital requirement, when there is a requirement of long term capital, यानि लंबे समय के लिए आपको ज्यादा term के लिए पैसा चाहिए, आप बड़ा investment कर रहे हैं, या बड़ा कामकाज आपका है, बड़ा large scale पर है, तो ऐसे में long term capital required by business enterprises, यहाँ पर वो पूरा हो जाता है, तो financial assets deal with the capital market have long or indefinitely maturity period, यानि ये indefinite time होता है भाई, ऐसा नहीं कि 5 साल, 10 साल, ये उससे भी ज्यादा का हो सकता है, the capital market is a core of country's financial system as it helps in mobilization of resources, तो capital market भी एक बहुत एहम market है, देश की आर्थिक स्थिती को मजबूत करने के लिए, financial system को मजबूत करने के लिए, क्योंकि ये resources को mobilize करता है, funds को एकटा करता है, एक channelize करते हुए एक ठीक जगा पर पहुंचाता है, as per SEBI, capital market is a market for long term debt and equity shares, तो जो भी हम आजकल अलगलग apps के माध्यम से, अपने DMAT account से, जो shares की holding वगेरा कर रहे हैं, अब stocks हो, zero धा हो, grow जैसे apps हो, जिनके जरीए हम दोस्तों ये कामकाच कर रहे हैं, shares लेने का, बेचने का, खरीदने का, in this market ही ये dealings होती है, the capital funds comprising of both equity and debt are issued and traded here, this also includes private placement of debt and equity, as well as organized markets like stock exchanges, तो ये stock exchange, यानि Bombay stock exchange हो गया, ये national वाला जो हो गया, ये अलग-अलग stock exchanges, जो है न, ये यहाँ पर trade हम करते हैं, one of the important functions of the capital market is to provide ease of transactions for both investors and companies, तो घूम बिर के बाद सिर्फ इतनी दिमाग में रख लीजिए, long term capital चाहिए, तो capital market में जानेगा, short term चाहिए, तो money market में जानेगा, चलिए बढ़ते हैं, दोस्तों, आगे, आज बात करते हैं, features of capital market की, क्या है खास capital market में, तो दोस्तों, खुल मिलागर के 8 point का ये answer है, और इन 8 point को उस दिमाग में fit करने के लिए, लिख करके practice करने के लिए, और board exam में अच्छी तरीके से present करने के लिए, हमारा short code है, and non-marketable securities, इसके अलावा R से regulated to government rules, regulations and policies, आखर में दोस्तों, R से risk है, P से 2 points है, presence of intermediaries, यह आपर बिचौली agents होते हैं, promotes capital formation, L से link between investors and borrowers, जाहिर सी बात है, investor को borrower से मिलाता है, साथ ही साथ, we say, variety of investors, तो चलिए हर point को अब बारीकी से देख लेते हैं, हम पढ़ रहे हैं features of capital market, answer का नाम, doctor par love, चलिए दोस्तों, पहला point देख लेते हैं, यह है deals in medium and long term investment, तो जैसा कि मैंने शुरुआत नहीं बताया आपको, कि बास यह small यह short term के लिए नहीं है, यह है long term के capital market is a market where medium and long term financial instruments are traded, though और we can say through this market, corporates, industrial organizations, financial institutions, access long term funds from both domestic and foreign markets, यहानी लंबे समय के लिए ज्यादा time के लिए आपको पैसा use करना है तो आप capital market का हिस्सा बन जाए, साथ ही साथ दोस्तों, deals in marketable and non marketable securities, तो यहां पर both types of securities are traded, they can be transferred, यहानी shares, debentures, etc. और non marketable में, which cannot be transferred, जैसे term deposits हैं, loans हैं, advances हैं, तो shares, debentures में भी deal करते हैं, और जो loans वगेरे हैं, advances हैं, term deposits हैं, इनमें भी deal करते हैं, हर type की चीज़ यहां पर trade होती है, बात करें, regulations की, तो यह सरकार के अंडर ही है, rules, regulation और policy सरकार ही है, capital market operates freely, however it is regulated by government rules and regulation, example से भी, यह जो संस्था है ना, यह capital market को पूरी तरह से regulate करती हैं, दोस्तों इसके अलावा risk की बात करें, तो बहुत risk तो है, जाहिर जी बात है, risk है, तो ही तो risk है, यह तो हम हजार वार सुन चुके हैं, risk is very high, here, as the instruments have long maturity periods, इतने लंबे समय में, बीच में क्या dama dole हो सकता है, क्या उतार चणावा सकते हैं, market में क्या बदला हो सकता है, यह कोई predict नहीं कर सकता, और इसलिए risk तो है, यहां पर low returns थे, यहां पर high returns है, बात करें, presence of intermediaries की तो भाया है, मैंने जैसे आपको starting में apps के नाम भी बताये, up stocks जैसे app है, यह growth जैसे app है, यह जो apps है, यह intermediaries ही तो है, यह DPs तो है, capital market operates with the help of intermediaries, like brokers, underwriters, merchant bankers, collection bankers, these intermediaries are important elements of capital market, यह आसान बनाते हैं काम को, लोगों से easily यह का बालवा लेते हैं, इसी लिए इन intermediate risk इन agents की इन brokers की जरुरत पड़ती है, बात करें, promotes capital formation की, तो यह जाहिर सी बात है, capital market के जरीए, जो surplus saving पड़ा हुआ है, वो actual में capital में convert होता है, वो पहुंचता है, इन्वेस्ट और बॉर्वर्वर्स तक और जो उसे invest करते हैं capital की तरह, capital market provides a platform for investors and borrowers of long term funds to trade, this leads to capital formation in an economy, as it mobilizes funds, तो यार जो funds ऐसे ही पड़े थे, वो mobilize होते हैं, वो सही channel से, सही रास्ते से, सही जगह पर invest हो पाते हैं, इसी वो कहते हैं capital formation, बढ़ते हैं दोस्तों आगे, यहां पर मैं आखरी points की बात करूं, तो L से है link between investors and borrowers, तो जाहिर सी बात है the capital market is link between these two, investor अलग कहीं पर बसा हुआ था, borrower कहीं था और दूसरी जगह पर, इन दोनों को मिलाने का काम इस market ने किया है, and that is why it is a link, it roots money from savers to entrepreneurial borrowers, उमीद करता हूं, यह link भी आप समझ गए होंगे, आखरी point की बात करें, पाल लव में, तो V से है variety of investors, capital market has a wide variety of investors, अलग अपने जैसे सीधे साधारन मानुस, इसके अलावा like general public, और and institutional investors like mutual funds वाले भी इसमें होते हैं, insurance company वाली भी होते हैं, financial institutions भी होते हैं, banks वगरे भी, तो हर type के यहाँ पर आपको variety investors की मिल जाती है, तो उमीद करता हूं दोस्तों, यह सारे points आप समझ पाया होंगे, कुल मिला कर के आप पॉइंट, डॉक्टर, पा, लव, इसके अंदर, deals in medium and long term investment, deals in marketable and non marketable securities, regulated to government rules, regulation and policies, R से risk, P से दो पॉइंट से याद रखिये, presence of intermediaries और promotes capital formation, आखर में दोस्तों, L से, link between investors and borrowers, और V से, variety of investors, दोस्तों, बहुत सारे अलगले instruments हैं, जो इस market में trade होते हैं, जैसे की equity shares, preference shares debentures, bonds, government यानि सरकारी securities और public deposits, तो उमीद करता हूँ, दोस्तों, आज की इस वीडियो में, आपको capital market का meaning समझाओगा, उसके features समझाया होगे, और ये instruments भी आपने जरूर note down कियोंगे, अगर वीडियो यहाँ तक देखा है ना, तो जरूर like कीजिएगा, comment में बताइगा कैसा लगा बॉस और ज्यादा ज्यादा solutions तक इसे पहुँचाईगा, चैनल पर अपना प्यार वरकरार रखीगा, हम ऐसी वीडियो लगातार आपके लिए लेकर आते रहेंगे, आप बने लिए तब तक, do like, share and subscribe, thank you very much.